और ये सब राष्ट्रवाद के नाम पर करते हुए उस लूट पे से लोगों का ध्यान अटाने के लिए एक तरफ ये कानूनन दमन का चक्रतेश कर रहे हैं और दूसरी तरफ राष्ट्रवाद जैसे जूटे बाते बोल करके लोगों का ध्यान उनके वस्तविक मुर्दों से हटा रहे हैं हम सारे लोग अगर इसका विरोध नहीं करेंगे तब तो इसका हाई-जैक हो जाएगा स्वागत है आपका जनहित आवाज में मैं हूँ आपके साथ पूजा और आज यहां जंतर मंतर पर जो तमाम लोग एकत्रित हुए हैं तो क्यों हुए मैं थोड़ा सा मैं हमसे भी जान लूँगी क्योंकि जिस तरीके से लगातार यूए-पी-ए का गलत इस्तमाल किया जा रहा है परशाद की तरह बाटा जा रहा है यूए-पी-ए तो उसी के तहट जो जीन साइई बाबा हो चाए हुमर खालिद हो तमाम सरज अंति शील महिला संगठन दिली की महासचिव हूं और आज मानवादिकार दिवस है अंतिराष्ट्र मानवादिकार दिवस है और उसके उपलक्ष में ही जंतर मंतर पर चुद्धरना है उसमें भी हम भाग लेने के लिए हैं और मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बात आज कहना चाहूंगे कि अभी जंतर मंतर पर राजधानी दिल्ली के अंदर वैसे ही प्रदर्शन की जगहां को लगातार सिकोडा जा रहा है जंतर मंतर की भी बैरिकेटिंग अगर आप दिखाएंगे अपने दर्शकों को दिखाईए एक नया ट्रेंड और यहां पे कि आप आन अधिकार दिवस है मोदी जी जो है जी ट्वेंटी के प्रेजडेंशिप की आज बात कर रहे हैं कि बहुत नया नया चीज दिखाएंगे और आप अपनी जंता के बेसिक अधिकार के असेंबल होने का जो अधिकार है हिंदुस्तान का समीधान जो है आपको अधिकार देता ह असेंबली का और उसके उपर किस तरीके से आप ऐसी चीजों से चोट पहुचाते हैं एक चीज और दूसरी पार जिस तरीके से प्रेवेंटिव डेटेंशन लौ है तमान तरह के उनका आप मिस्यूस करते रहे हैं और यूए पीए जैसा एकदम डर्कुनियन लौ जिसको कि टाडा और पोटा को खतम करने के बाद लेकर आएंगे और इस यूए पीए को जैसे कि आपने कहा कि प्रशाद की तरह बाटा जा रहा है और ये स्थिति है कि इसका कन्विक्शन रेट इतना कम है और इसमें चार्शीट फाइल नहीं हो रही है बहुत सारे मामलों में कि जेलों में डाल देना और प्रोसेस ही इसमें सजा है आप जो है बिना चार्शीट फाइल किया आप जो है लोगों को सालों सालों साल जो आप जेल में रख सकते हैं और लोग जेल में मर जाते हैं स्टैन स्वामी के साथ यही हुआ और बहुत सारे लोगों के साथ यही हो रह कि उनके खिलाफ कोई गवाही और सबूत नहीं था, तो यह जो स्टेट की माइट है, यह जो स्टेट की गुंदागर्दी है, एक तो साधारन लोगों के खिलाफ और उन लोगों के खिलाफ जो जनता के अधिकारों के पक्ष में खड़े होते हैं, defenders of people's right, उन activists को जो है कि ताक democratization करने के इनके मोहीम है, आज यह जो है पूरे देश के जल, जंगल, जमीन, साधनों को, आज देश की श्रम संपदा को जिस तरह सा यह देशी-विदेशी कॉर्परेट्स के हवाले कर रहे हैं, और यह सब राष्ट्रवाद के नाम पर करते हुए, उस लूट पे से लोगो का चक्र तेश कर रहे हैं, और दूसरी तरफ राष्ट्रवाद जैसे जूटे बाते बोल करके लोगों का ध्यान उनके वस्तविक मुद्दों से भड़का हटा रहे हैं, और इसके खिलाफ जहीर सी बात है, लोगों के पास सामुहिक जो संगर्शों का रास्ता है, जंदा के पास सिवाई इसके और कोई रास्ता नहीं होता है, तो वही रास्ते पर चलते हुए लोग बिरूत कर रहे हैं, संख्या महतवपून नहीं है, परन्तों महतवपून ये बात है कि आवाज उठे और आवाज उठ रही है, और वो आवाज निश्चित तोर पर जैसे जैसे इस की बात की, तो हिमान शुक कुमार आदिवासियों के लिए जो लड़ रहे हैं, हमेशा से समाजिक कारे करता रहे हैं, उन्हीं आदिवासियों के लिए जब वो लड़ रहे थे, पिटीशन वगेरा डाली, तो उसके तहती जो महिलाओ के साथ वहाँ पर पुलिस वालों ने उनका बलातकार किया, वो ही जेल काट रहे हैं, और जब वो उनकी अवाज उठाते तो उनके उपर पांच लाग जुरुमाना लग जाता है, लेकिन वहीं अडानी अंबानी के उपर भाग जाते हैं पैसा लेकर के, इस तरीके की सरकार का जो दमन चला रही है, दमनकारी सरक हो रही है तो यह कैसे आप लोग मलब इसके तहट आप लोग बात करें कि बात करने वाले को ही उठा लिया जा रहा है कि यही यही इस वासिवाइदी मुहीं के विशेश बात और इसमें कई पालिका भी बड़ा विचित रूल अदा कर देती है और यह हम तो लगातार देखें करें तीस्ता स्टेलवाड के मामले में भी यह हुआ और यह है कि उसके बात फिर नयायपालिका नहीं उसमें बुमिगा भी अदा करीं उनके बेल के मामले में भी तो यह तो है कि कॉर्परेटाइजेशन की लूट जिसतना से यह मोहीम और ज्यादा बढ़ाईगी जल जंग पर से लोगों का ध्यान हटाने के लिए यह जो है एक तरफ दमन चकर को अपना तेज कर रहे हैं और इसी लिए यूए पिए के जो भी बोलता है उसको आप यूए पिए के तहट कर लेते हैं तो यह तो चुनौती है और इसका रास्ता के वेल एक ही है कि तमाम जन आंदोलन और वो मुहीम चलती भी है चल भी रही है देश भर के अंदर लोग लड़ रहे हैं देश भर के अंदर लोग सड़कों पर आ रहे हैं इनके नीतियों का विरूद करने के लिए इनके दमन के हतकंडों का विरूद करने के लिए रास्ता के लिए आप आंदोलन की तो बात कर कोचा कहीं पर भी अगर वो लड़ती एलेक्शन तो जीट जाती है तो यह कैसे होगा फिर आप लोगों की तो लग बाती नहीं सुनी जाएगी नहीं देखें हम नहीं समझते हूं कि वोट का मामला ही जो है यह तै करता है कि जनता के अंदोलन अंदोलन सही हैं के नहीं है यह म स्ट्रा परलिमेंटरी मेथर्ड के द्वारा और बिल्कुल वास्तों में एक जना अंदोलन के स्वरूप के द्वारा और कुर्बानियां देते हुए जिस तरह से उसने इस मोजूदा फाजिवधी सरकार को मजबूर किया नितीन क्रिशी कानूनों को रद करने के लिए रास सरकार के लिए उनने तो देखा कि UAPA को जो है कॉंग्रेस सरकारी लेकर रही या जो पूरी कॉर्परिटाइजिशन की नीतिया है उनको LPG की नीती शुरू करने वाले मनमोहन सिंग और चिदम्रम ही दे नरसी माराव साहब के राज में और ऑपरेशन ग्रीन हंट जैसी जन विरोधी जो पूरा हंटिंग ऑपरेशन है जो पूरा ट्राइबल्स को तभा करने वाल ऑपरेशन हो चिदम्रम जी के राज में चला तो नीतियों के उपर इन में कोई फरक नहीं है सवाल के वल एक्सेंट का है कोई ज्यादा एक्सेंट तक करता है कोई कम एक्सेंट तक कर अभी कली मैंने यहां पर कवर किया था, कम से कम कितनी तादायद में यहां पर खिसान आये थे, पीछे हट तो गए, लेकिन कहीं न कहीं उन्होंने उनका अभी तक जो है, जो उनके मांगे थी, वो पूरी नहीं की है जहिर से बात है, उन्होंने एक रास्ता दिखाया, फिर से उन्हें यह भी स्पष्ट है कि अंदूलन ही करना होगा, बिना अंदूलन को कुछ भी नहीं होगा, एक अंदूलन से कम से कम उन्होंने काग्जों पर उस कानून को खतम करवाया, और अभी उसी शकल में लेकर आना उनके लिए संभव नहीं है, अब वो किस शकल में आता है, तो जहर से बात है, किसान अंदूलन है, वो लड़ी लड़ी रहा है, और सिवाए सामोविक लड़ाईयों के और कोई रास्ता नहीं है, तो लड़ी रहे हैं, और यही स्थिती जो है जनता के हर तपके के सामने अधिकार ही नहीं रह जाएगा, गराम सभाओं के अधिकार कतम हो जाएंगे, उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी लड़े हैं लोग, तो रस्ता तो के वली किया, अभी जो यूवे पीए, मैंने अभी बात की, तो उमर खालिद को रखा गया, उसी यूवे पीए के तहट, ज जब आप क्लीन चिट दे रहे हैं बाद में, इतने टाइम बाद, तो उनका जो इतना समय खराब हुआ, उसका कौन भरपाई करेगा? पर आना होगा, उसके साथ तमाम जनांदलों को मदद देनी होगे, और साथ-साथ इस बात को रखते हुए कि जितने भी राहिनतिक बंदिया, उनको अविलम रीहा किया जाना चाहिए, और दूसरी बात, जो हिंदुस्तान का बेसिक कानून है, कि जमानत अधिकार है, जेल अपवाद है, बेल is rule and jail is exception, इस बात को एक्चुली लागू कराने के लिए सडकों पे निकलना पड़ेगा, और तब ही शायद हमारी जुडिशिरी को भी हम फोर्स कर सके, कि आप इस चीज़ की कॉग्निजेंस लीजिए, कि यह हो क्या रहा है, बेल अभी exception हो गई है, और ज पुलिस वाले जो उसके तहत उसको जेल में डाल दे रहे हैं, उसके उपर यह सब इल्जामात लगा दे रहे हैं, क्या उनके खिलाफ एक्चन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, जुडिशियरी को लिया जाना चाहिए, और जहां तक action का question है, उन सब के उपर मु इसे हैं कि उसके लिए भी लोगों को सड़कों पर निकलना पड़ेगा, तो यह मतलब बहुत बड़ी वड़मना है कि जुडिशियरी सिस्टम यानि हम एक तरह से मान लेकि खतम हो चुका है, नहीं मैं यह ऐसा नहीं कह रही हूं कि कहतम हो चुका है, मेरा कहना यह है कि जन अधिक और सर है, इनके गले में सर, यह क्या टांग रखा है, मैं पढ़के बता देदी। सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा करो, जन हस्त शेफ फासीवाधी मनसूबों के खिलाफ अभ्यान, तो यह फासीवाधी मनसूबों के खिलाफ अभ्यान चला रहे, किसके मनसूब कि जब भाशिवादी मंसुब की बात करते हैं तो नहीं करते हैं इसको पूरे समाज को एक और शापिए इस ठीच में uh तो मतलब कोई आपकी कि यह जो इस तरीके की दमनकारी नीतियां हैं आप कब तक विरोध करेंगे सबसे बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि हर कोई जो विरोध करता है उसको भी तो अंदर डाल दिया जा रहा है क्या हम यह मान ले कि लोकतंत्र मर चुका यह आखरी सांसे गिन रहा है देखिए लोकतंत्र मर चुका है अगर हम कहते हैं तो इसका मतलब हमारे विरोध की वजह नहीं रह जाती है तो मैं नहीं मानता कि लोकतंत्र मर चुका है लोकतंत्र पर हमला है और इसलिए हम विरोध कर रहे हैं इस हमले को परास्त करने के लिए हम विरोध कर रहे हैं और ये तो इस देश की फितरत है कि हम एक बहुरंगी समाज हैं और मैं मानता हूँ कि एक बहुरंगी समाज के तोर पर ही हम फल फूल सकते हैं हम प्रगति कर सकते हैं तो अपने समाज का अपने देश का यह चरित्र बढ़ करार रखने के लिए हमें लड़ना होगा आप बहु रंगी है हमारा देश लेकिन अब जो पिछले आठ सालों में आपने कोई फरक देखा है कि दो ही रंग लहरा रहे हैं एक खरा और एक भगवा यह तो पॉलेराजेशन की आप बात कर रहे हैं तो इसी लिए भी जरूरत पड़ी है कि हम यहां के खड़े हों हम भी रोजगार करने वाले लोग हैं ठीक है न हमारे भी हमारी भी वियुस्ताएं होती है हम्हों यहां खड़े हुए हम देख रहे हैं कि हमारे जो हमारा जो हमारा जो सम्विधान है उस पर हमला है और हम मतलब मैं से नहीं हैं सारे और विरोध के तब तो इसका भाइन हे वाले लोग कौन भी ही में Hindu Muslim करते हैं किसी को मंदिर चाहिए किसी कॉम मसज़द चाहिए मंदिर की लड़ाई इतनीबड़ी ओगई एक शिक्षा भी फेल हो गई है शिक्षा के लिए कोई लोग सड़कों पर नहीं उतर रहे हैं शिक्षा महंगी हो रही है उसके उससे कोई मतलब नहीं है क्या धर्म की चाश नहीं और धर्म इतना बड़ा हो गया है कि लोगों को महंगाई नहीं दिख रही है यह तो है राजनीति कि लोग है उनके कैसे बुलंद और यही सबसे बड़ा सवाल है ना कि पुलंद कैसे ओर रहे हैं यह तो आप देखिए ना कि कॉर्परेट हाउसेस का खेल है ना सबसे बड़ा खेल जो है वह एलेक्टोरल बॉंड से आप पारदर्शिता की बात करते हैं मोदी जी हर शेत्र में पारदर्शिता की बात करते हैं कि हमने यह कर दिया पारदर्शी बना दिया पर आप यह बताईए कि यह कितना पारदर्शी है कि किसी राजनितिक दल को कौन से लोग चंदा दे रहे हैं कितना चंदा दे रहे हैं उनका उनकी इसके पीछे मनशा क्या है क्या यह आम नागरिक को जानने का अधिकार नहीं है तो यह पैसा है आप देखिए जैसे लगता है ना कि पूरा देश भगवा में हो गया है पर ऐसा है नहीं करनाटक में बीजेपी तो नहीं जीती थी है ना या बाकी राजियों में भी आप देखिए ऐसा नहीं है अगर चुनावी नतीजों की भी बात करें तो ऐसा नहीं है कि बीजेपी को बड़ी अच्छी कामियावी मिली है ज्यादातर राजियों में उन्होंने महराश्र का मामला देख लिजे किसी भी राजियों का मामला देक लिजे चुनाओं में पराजित होने के बाद उन्होंने धन का इस्तेमाल करके सत्ता हासिल किये भी भी एक जो है तो बता रहे हैं कि इवियम भी एक वो है जिससे वो जीट जा रहे हैं क्या इवियम वाकई में कि मैं कोई टेक्नोलोजी का आदमी नहीं हूं तो इसलिए मैं यह नहीं कह सकता है कि EVM के जड़िये धानली हो रही यह सवाल उठाए गए हैं और मुझे लगता है कि निर्वाचन आयोग को मानते कि बैलेट पेपर से हमारे देश में भी जो है चुनाव होना चाहिए इसके ब दिढूर हो अगर नहीं अगर दूर हो सकते तो उसको कुछ ट्रीखे के बारे में चुना अधायर लगता है कि वह ढ़ना से बचता है क्या मतलब वाकई में है ऐसा कि वो जाती गड़ना अगर करा लेंगे तो वाकई में उनका जो स्तर है वो पता लग जाएगा एजिंडा पता लग जाएगा ये तो यह ना कि सत्ता पर ये एक बड़ा सवाल आपने किया है सत्ता पर कौन से लोग काबिज हैं और किस आधार पर काबिज हैं कुछ को बाट देंगे ठीक है ना अगर आप समूदायों में विभाजित करके विकास को देखेंगे तो बहुत सारी असलियत सामने आ जाएगी तो इसलिए वो नहीं चाहते कि इस धंग से कोई गंड़ना हो चाहे वो शिक्षा के बारे में हो चाहे वो आर्थिक विकास के बारे म तो हो नहीं चाहते कि इस धंग से देखा जाए कि मुसल्मानों में शिक्षा की श्थिति क्या है अधिवासियों में शिख्षा की श्थिति क्योंकि उस के इलजाम देखे बिना कुछ सबूत देखे जो ऐसे लगा दिये जा रहे हैं यह कहां तक सही है और कहां तक आप लोग लड़ेंगे जी अन्साइं बाबा के लिए भी हाई कोट से बोला गया था रहाई के लिए लेकिन अभी भी उन्हें छोड़ा नहीं गया तो तो ही ना व आप किसी आदमी को इतने लंबे समय तक कैद में रख सकें वही जमानत तो सामानने वेवहार है और जेल तो अपवाद है आपको किसी आदमी से पूस्ताश करने के लिए कितना समय चाहिए होता है आपको अभीयोग पत्र दायर करने के लिए कितना समय चाहिए होता है इतने लंबे समय तक मैं तो हैरान होता हूं कि खुद राश्ट्रपती जी ने ये मामला उठाया कि हमारी जेलों में बहुत सारे लोग वर्षों से कैद हैं और उनके पास इतने संसाधन नहीं है कि वो बेल के लिए जा सकें या उनके पास इतनी जानकारी नहीं है कि ये उन्हें पत प्रागया है तो जब इस देश का सरवोच चनागरिक राश्ट्रपती में जी ही ये सवाल उठा रही है तो क्या सरकार को इस पर विचार नहीं करना चाहिए तो यह तो विडमना है आप देखिए कि द्रोपदी मुर्मू भी जो है इस तरीके के सवालों के लिए जो है बोल उसके तहत उनको जेलों में भर दिया गया है यह बहुत बड़ी विडमना है तो यहां पर जो तमाम लोग आज एकत्रित हुए वो इसलिए हुए है कि चाहें जी एन साइबाबा हो उमर खालिद हो सरजील इमाम हो और भी ऐसे एक्टिविस्ट है जिनके नाम अभी मैं यहा ने उसके तरीके का इजाम नहीं है और फिर छोड़़ दिया जाता है जो इतने टाइम उनका करियर ख़राब इतने टाइम उन्होंने जेलों में काटा तो इसकी भरपाई कौन करेगा सबसे बड़ा सवाल सत्ता और जुडिशरी सिस्टम के ऊपर है कौन भरपाई करेगा इसे के साथ देखते रही है जनित आवाज मेरे सायोगी धर्मेन के साथ में पूजा जंतर मंतर बिली